Students of CBSC, CISC and any other state board बच्चों आज एक वीडियो मैंने बनाई है कोविट को ध्यान में रखते वे ये एक बड़ी इंफॉर्मेशन आ रही है न्यू चैनल के थूरू कि क्या बोड एक्जाम 2023 वाले रद होंगे क्योंकि कोविट भी धीरे-धीरे अपने पैर पसाडने शुरू कर रहा है स्पर्ट्स की माने तो जैनवरी मन्थ में एक ब्लास्ट होने वाला है कोडोना का ब्लास्ट जैसे जैसे नंबर्स बढ़ते जा रहे हैं पहले वेव में भी ऐसे ही वा तर शुरू के कुछ दिन हमें पता नहीं चल रहा था दूसरे कंट्री में नंबर्स फैल रहते हैं लाइक चाहिना अब यह स्थिति आ गई है कि आप दूसरे कंट्री जाएंगे तो आपका कुछ जगों पर पूरे जैनवरी के लिए एक तो ठंड की विज़े से बंद कर दिया गया और कोविट के वज़ा से भी मिड ऑफ जैनवरी तक जो है सो काफी सारे स्कूल में छुट्टियां भी पर नहीं हैं इस भर में कोरोना के 227 नए मामले सामने आए हैं और अब ही सब्सक्राइब किया है और इस मीटिंग में यह फैसले लिया गया है कि अभी सोचल डिस्टेंसिंग का पालंग किया जाएगा एक्जाम वगएरा का जो डेट अभी है वही रहेगा फिल्हाल देश्मों चेंज क्योंकि अभी इसका इंपक्ट हम देखी नहीं पार है कि क्या होगा प्रेडिक्शन है कि जैनवरी में ब्लास्ट होगा तो अभी जैनवरी स्टार्ट हुआ है तो अभी पहले से कहा नहीं जा सकता है कि होगा क्या अगर ब्लास्ट हुआ तो फिर क्या होगा कि अगर लॉक्डाउन की सिच्वेशन आए तो फिर आपका एक्जाम जो है व प्राक्टिकल तो तब तक होई जाएगा जैनुवरी मिड आते आते हमें अंदाजा लग जाएगा कि कोविड क्या इंपक्त हो रहा है अगर इंपक्त जादा रहा तो फिर आप अगर लॉक्डाउन लगी तो फिर तो सही है कि आपका एक्जाम कैंसर पोस्पॉनमेंट की और चैनल के माधियम से मैं आपको सबसे पहले बताऊंगी आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए स्टी अपडेटेटेट इप दिद चैनल एंद कीप स्टॉड़ी वेडिवेस्ट वाल शूदिल्स